नमो नमो ग्रातेभ्यो ग्रातानां पतये वार्ता देवत्यज्ञै मम तुलसी जयंती द्वितीयानां भवेत यजमानस्य वारा इंफ्रा लिमिटेड सर्व सुख शांतिर भवन्तो भवन्तु। बोल वारा श्याम की सुंदा मैया की।
जय गोमाता, जय गोपाल, जय ब्राह्मण। आज आप और हम सभी की ओर से ब्राह्मण को श्रद्धांजलि है, नमन है। एक ऐसी कहानी का अंत हुआ है दोस्तों, जिसके बारे में शब्दों में बयां ही नहीं कर सकता। मेरा साथी, मेरा भाई, मेरा सुख दुख का सबसे करीबी साथी रहा ब्राह्मण 200। जब भी दुख महसूस करता था, परेशान होता था, तो इसके पास आ जाता था। इसके बारे में शब्दों में कुछ भी कहूँ तो वो कम होगा दोस्तों। इसके स्ट्रक्चर में, इसकी बॉडी में थार पारकर के जो गुण थे, गुण के अलावा इसके बच्चों में जो रिजल्ट आए वो अभूतपूर्व थे। इसकी कोई भी बछड़ी ऐसी नहीं हुई जो सात आठ लीटर टाइम के दूध से कम दिया हो। तो जो हम गाय बचाओ आंदोलन, गाय बचाने के लिए काम कर रहे थे, तो उसके लिए सबसे बड़ा साथी ये बना। आज मुझे जो पहचान मिली, आज मैं जो आप सभी लोग जानते हैं, तो उसमें सबसे बड़ा योगदान कहूँ, पूरा पूरा योगदान कहूँ तो ब्राह्मण का था। मेरे दिल के क्या, मेरे सबसे करीबी साथी, सच में एक भाई की तरह था। आप ये सामने देख रहे हैं तो सारे इसी के रिजल्ट थे। आज देश भर में बहुत सारे ब्राह्मण के बच्चे, बच्चियाँ, बछड़े भी हैं, तो बहुत सारे लोग संवर्धन पर ब्राह्मण का उपयोग, बच्चों का उपयोग भी कर रहे हैं, उसके भी रिजल्ट बहुत अच्छे आ रहे हैं। ब्राह्मण 200 का जन्म 25 दिसंबर 2011 को चानन में हुआ था और इनकी माताजी कुंती माताजी ने 580 नंबर कहा गया, जिनका दूध का रिकॉर्ड रिकॉर्ड था 350 दिनों में 4909.6। और जब पहली बार इनको मैंने दर्शन करने का मौका मिला, तब मैं चानन पहुंचा था, शाम का समय था दोस्तों, मुझे वो पल आज भी याद है। और उसके बाद में काफ़ी निवेदन और काफ़ी प्रयासों के बाद में डॉक्टर पाल, वहाँ महाराज वगैरह सभी लोगों का धन्यवाद है, उनके कारण ही नंदी यहाँ आ पाया। और इस नंदी ने ही पहचान दी, मुझे भी दी, इस फार्म को भी दी। इसका जो सरलता थी वो अभूतपूर्व थी। जब हम इसे लेने गए तो बिल्कुल आराम से एक मस्तानी चाल में चलता हुआ गाड़ी के अंदर बैठ गया। और जब पहली बार यहाँ पहुँचा तो उस दिन मेरा घर जाने का मन नहीं किया, मैं रात को फार्म में ही सो गया। सुबह उठा तो ये बिल्कुल सभी गायों के बीच में एक राजा की तरह बैठा था और बैठने में जो उसकी बैठने का तरीका था, वो एक पैर बिल्कुल आगे और जैसे साक्षात शिव का नंदी सामने बैठा होना, वैसे ही ये बैठा था। जब मैं इसे लेकर आया था तब चानन के अधिकारियों द्वारा मुझे कहा गया था कि आप बहुत बड़ा खजाना ले जा रहे हो, और वास्तव में ये खजाना ही था। इसके द्वारा जो रिजल्ट मिले हैं वो अभूतपूर्व है। दूध में, बॉडी स्ट्रक्चर में, थार के जो गुण हैं उसमें सब में बहुत सुंदर है।
अब बात आती है, यहाँ पे आया तो ब्राह्मण 200 नाम कैसे दिया हमने? दोस्तों, बहुत ही सरल था, पर जब सर्विस में बहुत एग्रेसिव और रिजल्ट कोई भी सर्विस इसकी फेल नहीं जाती थी, तो इसके लिए इसको हमारी इच्छा थी कि भाई बिल्कुल शांत है ब्राह्मण की तरह, और बिल्कुल जब कोई ख़तरा आता है या जब कोई मुसीबत आती है तो पूरा एक्टिव भी है। और 200 इसका टैग नंबर था, तो ब्राह्मण 200 नाम दिया इसको। ब्राह्मण तो बोलते ही थे हम। फिर जीतू रिवोल्यूशनरी फार्मर जीतू भाई आए थे उस समय, तो उन्होंने कहा बी टू हंड्रेड, तो टैग नंबर उसके हिसाब से फिर वो बी टू हंड्रेड नाम इतना प्रसिद्ध हो गया, तो आज Google search B two hundred करते तो भी पहले ब्राह्मण आता है। इस नंदी के बारे में कोई शब्दों में व्याख्या नहीं कर सकता दोस्तों। हमारे आपकी सबकी तरफ से श्रद्धांजलि है इस महान आत्मा को। दोस्तों, इसका जाना मेरे लिए बहुत बड़ी निजी क्षति है। आप सभी के बहुत सारे मैसेज मुझे प्राप्त हुए। आदरणीय प्रेम सिंह जी भाई साहब का भी बहुत स्नेह था इसके प्रति। आप सभी ने जो श्रद्धांजलि भेजी उसके लिए धन्यवाद। उस विकट समय में जो आपने मेरा साथ दिया उसके लिए भी धन्यवाद। ऐसे नंदी कम आते हैं, पर बहुत सारे इसके नंदी आज सेवा में हैं। आप सभी का आभार, श्रद्धांजलि। जय गौ माता।